वेलकम जी। इस वीडियो में हम आ, सुपर के कीवर्ड को देखेंगे और ऑब्जेक्ट की क्रिएशन और उसकी लाइफ टाइम या विजिबिलिटी inheritance में किस तरह से होती है इसको डिस्कस करेंगे। हमने बात की थी कि जब inheritance के रिलेशनशिप में हमारे पास एक पेरेंट क्लास है कोई पी, ठीक है, ये उसके कुछ पब्लिक मेंबर हैं, कुछ उसके प्राइवेट मेंबर हैं, ठीक है, और कोई हमारे पास चाइल्ड क्लास है या डिराइव्ड क्लास है सी, ये उसके कुछ अपने मेंबर्स हैं कुछ, ठीक है। सो जो चाइल्ड है वो पेरेंट के पब्लिक मेंबर्स को इनहेरिट कर लेती है। ओके, कंस्ट्रक्टर मेंबर्स नहीं होते, कंस्ट्रक्टर इनहेरिट नहीं होते, ठीक है, कंस्ट्रक्टर्स इनहेरिट नहीं होते। तो अगर चाइल्ड क्लास ने सुपर क्लास का कंस्ट्रक्टर कॉल करना है, ठीक है, या सुपर क्लास के किसी और मेथड वगैरह को रेफर करना है, तो हम किस तरह से कर सकते हैं? उसके लिए हम सुपर का कीवर्ड यूज करते हैं। So super keyword is used to refer an object's super class. जो ऑब्जेक्ट है उसकी सुपर क्लास को, उसकी पेरेंट क्लास को जब रेफर करना हो तो हम कौन सा कीवर्ड यूज करते हैं? सुपर का कीवर्ड यूज करते हैं। सो सुपर कीवर्ड से हम इन्वोक करवा सकते हैं, कॉल करवा सकते हैं सुपर क्लास का constructor from the sub class. So sub child class में बैठे हुए हम सुपर क्लास का कंस्ट्रक्टर जो है वो कॉल करवा सकते हैं। और ये सुपर का कीवर्ड और किस लिए यूज हो सकता है? मिसाल के तौर पर अगर आपकी सुपर क्लास में कोई वेरिएबल, कोई इंस्टेंस वेरिएबल एक्स है, ठीक है, और खैर किसी वजह से हो सकता है कोई सिचुएशन आ जाए कि आपकी चाइल्ड क्लास में भी कोई इंस्टेंस वेरिएबल एक्स है। अब इन दोनों को डिफरेंशिएट करना है, कोई ऑपरेशन परफॉर्म करते हुए, कोई उस पर कोई कैलकुलेशन परफॉर्म कर रहे हैं, तो किस तरह से डिफरेंशिएट किया जाएगा? सुपर का कीवर्ड यूज किया जाएगा, ठीक है। इसी तरह ही अगर पेरेंट क्लास में कोई मेथड m1 है और चाइल्ड क्लास में भी कोई मेथड m1 है, तो अगर मैं मिसाल के तौर पर पेरेंट क्लास का मेथड m1 कॉल करवाना चाह रहा हूँ, चाइल्ड का नहीं करवाना चाह रहा, पेरेंट का करवाना चाह रहा हूँ, तो इस ऐसे केसेस में भी हम किस तरह से उसको रेफर करेंगे? सुपर के कीवर्ड से रेफर करेंगे, ठीक है।
जब हम रिलेशनशिप्स की बात करते हैं तो उसमें ये ज़रूरी होता है कि हम देखें कि उसमें जो ऑब्जेक्ट्स इन्वॉल्व्ड हैं वो उनका बिहेवियर कैसा है, उनकी लाइफ टाइम कैसे बिहेव करती है। inheritance में हम ये देखते हैं एक सिंपल सी एग्जांपल के साथ कि हमारे पास दो क्लासेस हैं, ए और बी। ए जो है वो पेरेंट क्लास या बेस क्लास या सुपर क्लास है, बी जो है वो चाइल्ड क्लास, सब क्लास या डिराइव्ड क्लास है। बी क्लास जो है वो इनहेरिट हो रही है किससे? ए से। A is the super class और base, uh, base class, B is the derived class. अब जब ए क्लास बनाई जा रही थी, जब पेरेंट क्लास बनाई जा रही थी, जब हम पेरेंट क्लास बना रहे थे तो क्या उसको लिखते हुए आपको पता था कि इसको कौन-कौन सी चाइल्ड क्लासेस इसको एक्सटेंड कर सकती हैं? नहीं। सो, ये पहली बात आपने जहन में रखनी है कि जब हम, अ, पेरेंट क्लास डिजाइन कर रहे होते हैं inheritance में, उसको नहीं पता होता कि कौन-कौन सी क्लासेस इसको इनहेरिट करेंगी, कौन-कौन सी इसकी चाइल्ड क्लासेस इसको, अ, इसको एक्सटेंड करेंगे, ठीक है। A does not know about B, ठीक है। तो इसका क्या मतलब हुआ? दूसरी तरफ से, अ, अगर दूसरी तरह से इसको देखें कि चाइल्ड हमेशा चीजें इनहेरिट करता है पेरेंट से, इसका रिवर्स जो है वो ट्रू नहीं है, ठीक है। inheritance रिवर्स ऑर्डर में नहीं चलती, parent do not inherit from child. So अब ये तो हमने बात की कि पेरेंट क्लास को किस तरह से देखा जाता है। तो अब चाइल्ड क्लास की अगर बात करें, बी क्लास की अगर हम बात करें, तो जब हम बी का ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो उसके करस्पॉन्डिंग टाइप ए का ऑब्जेक्ट भी क्रिएट होता है। यानी कि जब हम चाइल्ड का ऑब्जेक्ट बनाएंगे उसके करस्पॉन्डिंग पेरेंट का ऑब्जेक्ट भी क्रिएट होगा। ये हम खुद क्रिएट नहीं कर रहे होते, लेकिन वो क्रिएट होता है। ये बज़ाहिर नजर तो नहीं आता, लेकिन ये क्रिएट होता है, ठीक है। So conceptually speaking, the object of type B holds the corresponding object of type A as a private component. ये काइंड ऑफ उसके अंदर एज अ प्राइवेट कंपोनेंट हमारे पास होता है। इसको हम एग्जाम्पल से देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम ये स्टेटमेंट लिखते हैं कि B2 एक हम ऑब्जेक्ट बना रहे हैं किस टाइप का, B टाइप का। तो जब B2 का ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा इसके करस्पॉन्डिंग एक टाइप ए का ऑब्जेक्ट भी क्रिएट होगा। इस टाइप ए के ऑब्जेक्ट को बज़ाहिर तो ये आपको कोई इसका कोई वैसे रेफरेंस वेरिएबल नहीं होता, ठीक है। तो इसको हम किस तरह से एक्सेस कर सकते हैं, ये सिर्फ B2 के ही थ्रू एक्सेस कर सकते हैं। और इसमें हम क्या कहते हैं कि A5 is only accessible from B2, B2 के थ्रू इसको आ, आ, हम एक्सेस कर सकते हैं। B2 की एक्सक्लूसिव होल्डिंग है, एंटायरली होल्ड कर रहा है इस टाइप ए के ऑब्जेक्ट को। सो चाइल्ड का जो ऑब्जेक्ट होता है वो कंप्लीटली होल्ड कर रहा होता है एक पेरेंट का ऑब्जेक्ट अपने अंदर, ठीक है। जो इस A5 की अगर जो लाइफ है और ये इसकी किस पर डिपेंडेंट है, इस B2 पर डिपेंडेंट है, ठीक है। A5 का ऑब्जेक्ट यानी कि पेरेंट का ऑब्जेक्ट क्रिएट भी किसके साथ होता है, चाइल्ड के साथ, चाइल्ड के साथ होता है, और ख़त्म भी कब होगा, जब चाइल्ड का ऑब्जेक्ट ख़त्म होगा, जब चाइल्ड का ऑब्जेक्ट एक्टिव नहीं रहेगा, जब चाइल्ड का ऑब्जेक्ट डिस्ट्रॉय हो जाएगा, ठीक है। और इस रिलेशनशिप की जो कार्डिनैलिटी है वो वन टू वन है, ठीक है। एक चाइल्ड के ऑब्जेक्ट के अंदर एक ही पेरेंट का ऑब्जेक्ट होगा, ठीक है। आप नेक्स्ट वीडियो में हम इसका डेमो देखते हैं कोडिंग के थ्रू, ठीक है। उसमें हम कुछ सुपर का कीवर्ड भी देखते हैं कि किस तरह से हम इस्तेमाल कर सकते हैं। Thank you.